क्या कॉकरोच, ग्रास हॉपर वगैरह, भाई तसला भर गया यहाँ पर। कंबोडिया इकलौती कंट्री है जिसके अंदर आप लोगों को ऐसे ये टी वी एस के और बजाज के ऑटोज देखने को मिलेंगे। भाई एक नॉर्मल सी थाली चौबीस हजार के लगभग की पड़ी है। अभी मैं साउथ ईस्ट एशिया के one of the poorest country के अंदर हूँ। पचास हजार का एक नोट है और मेरे पास ऐसे चार नोट हैं। यहाँ पर देखो कितने बड़े बड़े सुअर के या पता नहीं किसका तो टांग रखा है। सबसे बड़ी घड़ी के पास में। तो भाई चेक इन कर लिया है और इतना अच्छा है कि सुबह सुबह मेरे को एंट्री के लिए बोल दिया कि एंट्री कर लो। Hey guys, very good morning, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू ब्लॉग के अंदर। और अभी मैं साउथ ईस्ट एशिया के one of the poorest country के अंदर हूँ जिसको कि कंबोडिया बोला जाता है। उसकी कैपिटल सिटी Phnom Penh के अंदर अभी मैं हूँ और उसके आसपास का कुछ ऐसा नज़ारा है। वैसे ये मेरा हॉस्टल है, पिंच गेस्ट हाउस, इसके अंदर मैं रुका हुआ हूँ ऑलमोस्ट तीन दिन के लिए। मतलब मैं आज ही आया हूँ सुबह सुबह यहाँ पर। अगर कल की वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा। तो यहाँ पर मैं मैं ऑलमोस्ट पे कर रहा हूँ इंडिया के एक हज़ार रुपये तीन दिन के लिए। बाकी इसको मैंने पुअर इसलिए बोला क्योंकि इसकी साउथ ईस्ट एशिया के अंदर सबसे कम जी डी पी है। और जी डी पी के साथ साथ में आप लोग देखोगे तो यहाँ पर जो चलते हैं ऑटो, जो इंडिया के अंदर चलते हैं, वैसे साउथ ईस्ट एशिया में आपको कहीं भी ऑटो नहीं देखने को मिलेंगे। बस कंबोडिया इकलौती कंट्री है जिसके अंदर आप लोगों को ऐसे ये टी वी एस के और बजाज के ऑटोज देखने को मिलेंगे। इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ। बाकी अभी चलते हैं सबसे पहले करेंसी एक्सचेंज करवाने के लिए। मैंने अभी तक करेंसी एक्सचेंज नहीं करवाई है। और सबसे पहले तो खाना पीना भी खाना है। खाना पीना तब खाया जाएगा जब करेंसी हाथ में होगी। और लेते हैं जाके करेंसी वगैरह एक्सचेंज करवाते हैं। मेरे पास है थाई बात, और थाई बात को मैं एक्सचेंज करवाने वाला हूँ कम्बोडियन रियाल के अंदर। जैसे अगर मैं दो हज़ार कराता हूँ तो मैंने siem reap में कराया था, दो हज़ार का मेरे को दो लाख अट्ठारह हज़ार के आसपास में मिला था। बाकी मेरे हॉस्टल के आसपास में ऐसा कुछ नज़ारा है। गूगल मैप्स पे मैंने पहले लोकेशन लगा ली है। यहाँ से ऑलमोस्ट पाँच सौ मीटर दूर एक करेंसी एक्सचेंज की शॉप मेरे को देखने को मिलेगी। और बिल्डिंग्स वगैरह तो अपने इंडिया जैसी ही है कंबोडिया के अंदर भी। अभी मेरे को यहाँ पर मेरे हॉस्टल में एक पाकिस्तान से आए हुए बंधु मिले हैं और एक असली वाले बंधु बांग्लादेश के मिले हैं। उनसे भी बातचीत कराएंगे अगर अभी मेरे को मिलेंगे हॉस्टल में तो। बाकी वो खाने पीने के लिए निकल गए हैं। और ये ऑटो वगैरह यार मेरे को बहुत ज़्यादा देखने को मिले हैं कंबोडिया के अंदर। एक इधर है री वाला खड़ा हुआ है, बजाज का है, री मतलब बजाज का है। और कुछ ऐसे ये सफ़ेद वाले कलर के ज़्यादा चलते हैं इनकी कंट्री के अंदर। बाकी अभी मैं करेंसी एक्सचेंज करवाता हूँ सबसे पहले जाके, then मेरे को यहाँ से खाना खाने के लिए निकलना है। और क्या हाल है भाई साहब? <laughs> ओ भाई अफ्रीका वाले बंदे मिल गए अपन को। ऐसा कुछ माहौल है अभी। और अभी ऑलमोस्ट कितने बज रहे हैं, बारह साढ़े बारह बजे का टाइम हो रहा है I think.
ग्यारह बज के चौंतीस मिनट हो रहे हैं, आफ्टरनून नहीं था, गुड मॉर्निंग ही बोलना था। पर आप लोगों को ना ऐसे दुकानों के बाहर ऐसे टॉफ़ी गिरी हुई बहुत जगह पर मिलेगी, मतलब हर दुकान के आगे एक ना एक टॉफ़ी तो आपको कहीं ना कहीं तो देखने को मिलती रहेगी। और कंबोडिया की स्पेशल चीज़ दिखाता हूँ, ये लोग ऐसे स्कूटी को जोड़ लेते हैं और ऐसे पीछे बग्गी लगा रखी है राजा महाराजा जैसी, और ऐसा मतलब ये लोग बग्गी वगैरह भी यहाँ पर चलाते हैं। जैसे यही वाली बाइक है जिसको इन्होंने जोड़ के पीछे बग्गी बना रखा है और उसको चलाते हैं। यार मेरे को तो हैरानी हो रही है कि ये कैसे चलता होगा, क्योंकि बिल्कुल लकड़ी का बना हुआ है और उसको चला रहे हैं ये लोग एक बाइक के सपोर्ट से, बाइक को लगा के खींच रहे हैं। अपने होता है लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं होता भाई, यहाँ पर तो सवारी ढोते हैं इसके अंदर बिठाल के। सामने है ट्रू मनी जिसके ऊपर लिखा हुआ है, यहीं पर मेरे को करेंसी एक्सचेंज करवानी है। और इसी के बगल में आपको सेवन इलेवन देखने को मिलेगा, जो कि थाईलैंड के अंदर मेरी सबसे ज़्यादा बड़ी, मतलब इसी के अंदर से मैं खाना पीना कॉफ़ी लेता था। बट अभी तो पहले अपनी कराते हैं करेंसी वगैरह एक्सचेंज। सो इंडिया के पाँच हज़ार और थाईलैंड के मतलब थाई बात दो हज़ार चेंज कराए हैं, जिसके अंदर मैं लखपति बन गया हूँ। पचास हज़ार का एक नोट है और मेरे पास ऐसे चार नोट हैं ये, और एक दस हज़ार का है मतलब, और ये एक एक हज़ार के कुछ नोट हैं। मतलब मेरे को ये टोटल जितनी करेंसी मिली है ये टोटल है दो लाख चौदह हज़ार इधर की लोकल। अगर मैं इसी को siem reap के अंदर siem reap के अंदर इसको मैं कन्वर्ट कराता तो मेरे को ये ऑलमोस्ट मिल जाता लगभग दो लाख अठारह हज़ार के आसपास में। बट क्या कर सकते हैं, बट नहीं मिला मेरे को यहाँ पर, कम मिली करेंसी थोड़ी चार हज़ार। और वैसे इसका ऑफिशियल इंटरनेट वाला रेट है दो लाख इक्कीस हज़ार, मेरे को दो लाख चौदह हज़ार मिला, ठीक है मतलब तब भी आसपास में। बाकी यहाँ पर देखो क्या बिच रहा है, ये मुर्गियाँ वगैरह यहाँ पर तल रही हैं। ये क्या कॉकरोच, ग्रास हॉपर वगैरह, भाई तसला भर गया यहाँ पर, ये पूरा का पूरा देखोगे तो तसला भरा हुआ है यहाँ पर कीड़े मकोड़ों का। बाकी कुछ इधर पड़े होंगे। ये देखो भाई क्या क्या खाते हैं यार कंबोडिया के लोग, ग्रास हॉपर, कॉकरोच वॉकरोच, मच्छी अच्छी पड़ी हुई है। चलो भाई अभी चलते हैं यहाँ से अपने खाना पीना खाने के लिए किसी इंडियन रेस्टोरेंट में देखते हैं, यहाँ तो कोई लोकल वगैरह पकड़ते हैं। सो भाई यहाँ पर आ गया हूँ मैं मार्केट के अंदर और खाना खाने की जगह नहीं मिल रही यार, इंडियन रेस्टोरेंट ढूंढना ही बहुत बड़ी बात है। बाकी ये मार्केट है कुछ ऐसी, यहाँ पर देखो कितने बड़े बड़े सुअर के या पता नहीं किसका तो टांग रखा है इन्होंने, मांस मच्छी सी। इधर की साइड में भी बोटियाँ वोटियाँ बहुत तगड़ी टंगी रखी है भाई, मुर्गे पड़े हुए हैं, मार्केट बहुत तगड़ी है यार इनकी। अजीबो गरीब चीज़ें देखने को मिल रही हैं यहाँ पर। देखो क्या क्या चीज़ें डली हुई हैं, ये ऑक्टोपस वगैरह डले हुए हैं, स्क्विड डली हुई है, अलग अलग तरीके की आपको यहाँ पर चीज़ें वगैरह देखने को मिलेंगी। बाकी सारे लोग मेरे को ऐसे घूर रहे हैं, तो हमेशा ऐसा ही लगता है कि सब मेरे को घूरने में लगे हैं, लेकिन यहाँ पर भी सेम टू सेम वैसे ही घूर रहे हैं। यहाँ रखी हुई है सब्जी, कंबोडिया की सब्जी मंडी, वाह, सब्जी मंडी में से जाते हुए। और एक तो ये चलती है इनके बग्गी सी, बग्गी है, और ये देखो ये आ रही है, इसी तरीके की है, स्कूटी अलग से है और पीछे बग्गी से अलग से लगा के चलाते हैं लोग।
भाई एक नॉर्मल सी थाली चौबीस हज़ार के लगभग की पड़ी है, चौबीस हज़ार छः सौ। ज़्यादा महंगा हो गया यार।
ज़्यादा महंगा आपके लिए हो गया इधर, इधर के लिए महंगा नहीं है।
हाँ, इंडिया इन, इंडिया का चौबीस हज़ार देना होता है।
इधर के लिए कोई।
तो भाई चौबीस हज़ार का खाना खाया यहाँ पर। ओके, ये अपना बिल है छः डॉलर लगभग। ले भाई यहाँ पर मिले गन्ने की मशीन, गन्ने का जूस निकाल रहे हैं यहाँ पर चचा। जैसे अपने इंडिया के अंदर है वैसे ही यहाँ पर है। ये गन्ने पड़े हुए हैं और यहाँ चाचा मशीन से निकाल रहे हैं जूस। नरोदम शिहामुनि, जी हाँ आपने सही सुना, नरोदम शिहामुनि कंबोडिया के राजा हैं। यहाँ पर अभी भी मोनार्की सिस्टम चलता है और यहाँ पर जो हेड ऑफ the state है वो यहाँ का राजा है। और ये राजा जो है बना था दो हज़ार चार के अंदर। और अभी मैं जा रहा हूँ यहाँ की one of the biggest Cambodia की सबसे बड़ी घड़ी देखने के लिए। देखते हैं कैसी रहती है कंबोडिया की सबसे बड़ी घड़ी। रोड वगैरह क्रॉस तो इंडिया की तरह ही करनी पड़ती है, यहाँ पर कोई रुकता नहीं है आपके लिए। बाकी अभी बस घड़ी के पास में पहुँच ही गया हूँ मैं। और हाँ, इसकी जो पचानवे परसेंट पॉपुलेशन है कंबोडिया की वो बुद्धिज़्म को फॉलो करती है और ऑलमोस्ट टू परसेंट जो पॉपुलेशन है वो इस्लाम धर्म को फॉलो करती है। यहाँ पर आपको Phnom Penh में काफ़ी सारी मस्जिदें वगैरह देखने को मिल जाएंगी। हो सका अगर मैं जाऊँगा मस्जिद की साइड में तो मस्जिद वगैरह भी आपको दिखाऊंगा। बाकी अभी तो नज़ारे ले रहे हैं कंबोडिया के अंदर, बट यहाँ पर जो गर्मी पड़ रही है ना, जो गर्मी हद लेवल की है भाई, उसने मतलब प्राण निकाल रखे हैं। इतनी ज़्यादा ह्यूमिडिटी है, ह्यूमिडिटी के साथ में स्किन जल रही है। यहाँ पर सनस्क्रीन लगा लो तो बच जाओगे, अदरवाइज भाई बहुत मुश्किल है, नहीं बचोगे, काले पड़ के ही जाओगे यहाँ इस देश से तो। ये भाई एक खूबसूरत सी बिल्डिंग आई है, इस पे लिखा हुआ है इलेक्ट्रिसिटी दू कंबोजे, मतलब इलेक्ट्रिक विभाग होगा यहाँ का, मतलब बिजली विभाग। सो, अभी मैं पहुंच गया हूँ कंबोडिया की सबसे बड़ी घड़ी के पास में, जो कि बनी तो हुई है इस ग्राउंड में, बट ये चलती है। आप इसको थोड़ा सा गौर से देखो तो अभी ये मटकेगी थोड़ी सी, देखना जूम कर देता हूँ। देखो ऊपर वाला कांटा इसका चल रहा है, वो सेकंड वाला, और इसका देखो ये सेकंड वाला चल रहा है, नीचे वाले तो बाद में ही घूमेंगे, जब सेकंड वाला नीचे ऊपर से घूम के नीचे आएगा, पूरा साठ सेकंड लेगा, फिर जाके बड़ी वाली सुई है इसकी घूमेगी। मतलब आप लोग इमेजिन करो कि यहाँ पर भाई इन्होंने कंबोडिया वालों ने ज़मीन के अंदर ये घड़ी बना रखी है और इसको देखने की एक डॉलर फीस है। बाकी पीछे से गेट खुला था, मैं तो उधर से चोरी चोरी आ गया, बट इधर तो ऐसा नॉर्मल ही है। बाकी ये घड़ी है, देखो अभी कांटा कितना आगे आ गया है, ये छः लिखा हुआ है, उधर तीन लिखा हुआ है, इधर नौ लिखा हुआ है, ऊपर बारह लिखा हुआ है। क्या हाल है छोरे, बढ़िया। देखो भाई ऐसे है यहाँ का। और ऊपर पगोड़ा बना हुआ है, इसके पगोड़ा है और ऐसा कुछ यहाँ पर सीन है आसपास में, बिल्कुल बढ़िया सा पीसफुल है, कोई भी नहीं है आसपास में। इसको ऊपर से जाके दिखाता हूँ कि ऊपर से ये कैसी दिखती है।
कंबोडिया के अंदर वैसे तो ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन चलता नहीं है, बट ये कैपिटल सिटी है तो यहाँ पर बस वगैरह चलती रहती है। बस वगैरह का नंबर आप लोगों को नहीं मिलेगा गूगल मैप्स पे, मेरे को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन ऑफलाइन निकाल लोगे तो आप लोगों को मिल जाएगा देखने के लिए। तो भाई ये है कंबोडिया का झंडा और इसके अंदर एक मंदिर बना हुआ है जिसका नाम है अंकुर वाट, और ये दुनिया का इकलौता झंडा है जिसके अंदर की किसी बिल्डिंग की आपको फोटोज़ देखने को मिलेगी। बाकी पूरी दुनिया में कोई भी ऐसा झंडा नहीं है जिसकी झंडे के अंदर आप लोगों को बिल्डिंग की फोटो देखने को मिले। इस सेवन इलेवन से पानी की बोतल लेके आया डेढ़ लीटर की, इसका बिल दिखाता हूँ देखो जीरो पॉइंट इक्यावन, यानी कि यहाँ की जो लोकल करेंसी है उसके अंदर दो हज़ार एक सौ रुपये की तो पानी की बोतल डेढ़ लीटर की, और इंडिया के अंदर हो गया ये ऑलमोस्ट फोर्टी थ्री रुपीज़ की। भाई कितना महंगा यार, तरतालीस रुपये की डेढ़ लीटर। इतनी गर्मी के अंदर तो भाई पीना बनता है पानी यार। मैं तो बैठा हुआ हूँ इस पेड़ की छाँव के नीचे। सो भाई अभी मैं Phnom Penh के काफ़ी ज़्यादा फेमस एक अट्रैक्शन वाली पॉइंट पर बैठा हुआ हूँ। ये मरीन ड्राइव सी है, यहाँ पर फिर कुछ खाने पीने के लिए बिक रहा है और सामने है मेकोंग रिवर, काफ़ी फेमस रिवर है, इसका नाम आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा। बाकी यहाँ पर ऐसे दो चार ये बोट वगैरह खड़ी हुई हैं जिसके अंदर डीजे जैसा लगा हुआ है, गाना चल रहा है, लोग खा पी रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। बाकी चार पांच बिल्डिंग इधर की साइड में है और चार पांच उधर की साइड में है। बाकी मेरा कंबोडिया जो कंट्री है ना, कंबोडिया के अंदर Phnom Penh सबसे फेवरेट प्लेस है, मतलब सबसे अच्छी मेरे को यही लगी है Phnom Penh. एक नंबर की वाइब आ रही है यहाँ पर और फुल अच्छा लग रहा है, बिल्कुल देसी सा एकदम नॉर्मल सा एरिया है। वैसे ये कैपिटल सिटी है कंबोडिया की, बट ओके ओके मेरे को अच्छी लगी यार बहुत, मतलब घूमने फिरने लायक काफ़ी अच्छी सिटी है। अगर आते हो तो ज़रूर आना। मेरी तो विश लिस्ट में डली हुई थी तो मैंने इसको पूरा कर दिया। कंबोडिया का कितना खूबसूरत सा सनसेट मैं देख रहा हूँ और इतना अच्छा लग रहा है मेरे को कंबोडिया घूमने में। सामने ये आर्किटेक्चर सा देखने को मिला है इस टेम्पल का, ये बहुत कम देखने को मिला अभी तक मेरे को Phnom Penh छोड़ो पूरे कंबोडिया के अंदर। बाकी ये रोड पे कुछ ऐसे झूमर से लगा रखे हैं और कुछ ऐसा ये बीच में लगा रखा है। बाकी इधर की साइड में महंगे महंगे शॉप्स हैं, स्टारबक्स है, भाई हमारे लिए महंगी ही है, आप लोगों के लिए सस्ती होगी तो वो मेरे को आइडिया नहीं है। बाकी अच्छी खासी सिटी है यार, मेरे को बहुत अच्छा लगा। इधर की साइड में मरीन ड्राइव चल रही है और बीच में गार्डन टाइप का बना रखा है, लोग अपना एंजॉय कर रहे हैं। और इधर की साइड में ट्रैफिक लगा हुआ है, ट्रैफिक तो भाई इधर बहुत है यार, ट्रैफिक की तो हद है। ये देखो बाकी कंबोडिया की ऑफिशियल लैंग्वेज तो मैं बताना भूल गया, बाकी इनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो खामेर भाषा। और ये पीछे जो दिख रहा है ये I think कोई तो मंदिर टाइप का बना हुआ है, लेकिन राजा की फ़ोटो है बीच में। और इसके पीछे जो ये दिख रहा है ये है इनके राजा का महल, जहाँ पर राजा रहता है, और ये राजा की फ़ोटो है। बाकी सनसेट काफ़ी खूबसूरत है। और अभी मैं जा रहा हूँ यहाँ से इंडिपेंडेंस मॉन्यूमेंट देखने के लिए। और ये कंबोडिया का झंडा देखो भाई कितना तगड़ा लहरा रहा है। इनके गार्डन में इतनी भीड़ यार, इधर की साइड में तो मेरे को लग रहा है पूरा का पूरा कंबोडिया की पॉपुलेशन इनके इधर रहती है, बाकी और कहीं ज़्यादा रहती भी नहीं है, सिर्फ इधर ही देखने को मिली है इतनी सारी मेरे को पॉपुलेशन। श्याम रीप घूमा कोई नहीं मिला मेरे को श्याम रीप के अंदर, बट इस कंट्री की इस सिटी के अंदर काफ़ी ज़्यादा है। इस इस सिटी के अंदर इनकी जो टोटल आबादी रह रही है वो ऑलमोस्ट कितना रह रही है, ढाई लाख ढाई लाख तो थी श्याम रीप के अंदर, इसके अंदर तो बहुत ज़्यादा भाई। खाने पीने का जुगाड़ बैठ लगा रखा भाई, बेचने बेचने का इन्होंने, बैठे हुए हैं लोग मज़े मार रहे हैं। बाकी इसकी मैं जो एग्जैक्ट लोकेशन वो एग्जैक्ट जो है वो लिख दूंगा मैं आपको, पॉपुलेशन कितनी है इस सिटी की। सो, अभी मैं कंबोडिया की कैपिटल सिटी Phnom Penh पूरा घूम के आ गया हूँ यहाँ का देखने के लिए। इसको बोलते हैं, इस सेंटर का नाम बहुत ज़्यादा फेमस है, इस सेंटर को बोलते हैं यहाँ का जो इंडिपेंडेंस मॉन्यूमेंट है वो। और इसके आसपास में काफ़ी सारी बिल्डिंग्स बनी हुई है और सनसेट ऑलरेडी हो चुका है, मैंने आपको बताया था, क्योंकि जब मैं था राजा के महल के पास में तो मैंने दिखाया था कि भाई सनसेट हो गया। अभी तो शाम के साढ़े छः मतलब छः बज के बत्तीस मिनट हो रहे हैं। तो इसको आज़ादी मिली किससे थी, क्योंकि ये पीछे बना रखा है, तो इसको आज़ादी मिली थी बाय फ्रांस, यानी कि फ्रांस के यहाँ पर रूल किया था, इनको कॉलोनाइज किया था, और इनको आज़ादी मिली थी नौ नवंबर नाइनटीन फिफ्टी थ्री के अंदर। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको मिक्स आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा इस कंट्री के अंदर, मतलब कंबोडिया में आपको चाइनीज आर्किटेक्चर बहुत देखने को मिलेगा। श्याम रीप में जब मैं घूम रहा था तो श्याम रीप के अंदर आपको हर जगह पर चाइनीज और फ्रेंच देखने को ही मिलेगा, बट यहाँ पर मेरे को लगता है चाइनीज कम है, यहाँ पर फ्रेंच ज़्यादा है। और कुछ ऐसा यहाँ पर गार्डन वगैरह से बना रखे हैं लोगों के लिए। बाकी दूर दूर तक यहाँ पर बिल्डिंग ही बिल्डिंग देखने को मिलेगी। अच्छा यार, मेरे को लगा था यार बहुत ज़्यादा पिछड़ा सा देश है, लेकिन नहीं यार, इसकी कैपिटल सिटी बहुत ज़्यादा एडवांस लग रही है। श्याम रीप बहुत पिछड़ा हुआ था और इसकी मैंने आबादी आप लोगों को पता नहीं बताई क्या नहीं बताई, इसकी आबादी कम से कम बीस लाख से ऊपर है। सो भाई यहाँ पर एक दही का पैकेट लिया है, ये एक डॉलर का है। बाकी कोक देखो यार दो हज़ार दो सौ, मतलब पचास तिरपन सेंट, यानी कि पचास साठ रुपए की है। और पानी बहुत महंगा है यार, चार डेढ़ डेढ़ डॉलर का पानी है देखो, one point one zero dollar का। और यहाँ डॉलर चलते हैं। ये डेढ़ लीटर की बोतल है, दस हज़ार वाली भी है भाई, ये भी की, I think ये विराट कोहली पीता है क्या, दस हज़ार।